बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टिव व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में आपके साथ District Zakat Officer BPS जिसका 16 है ना, उसी का Complete solved Past Paper आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और ये गाइस हेल्ड किया गया था 2015 में। वीडियो देखने के आपको वैसे काफ़ी बेनिफिट्स होंगे, लेकिन तीन से जो चार बेनिफिट्स हैं ना वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको पता भी होना चाहिए। एक तो आपको जो पहला बेनिफिट मिलेगा कि आपको पता चल जाएगा कि किस टाइप के एग्जामिनर क्वेश्चन मीन के बनाता है, पास पेपर में पूछे गए हैं। फर्दर दूसरा बेनिफिट के जो ऑलरेडी कैंडिडेट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं ना वन पेपर एमसीक्यूज़ की या फर्दर और भी किसी भी जॉब की टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको अपनी काबिलियत का पता चल जाएगा आया कि उनकी कितनी प्रिपरेशन हो चुकी है। फर्दर आप सभी को पता है कि हम जो क्वेश्चन से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है वो तो मैं आप लोगों के साथ लाजमी शेयर करता रहता हूँ, तो काफ़ी बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। और एक चीज़ और मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपने लास्ट पर सिक्योरिंग मार्क्स भी लाजमी बताने हैं, ठीक है। वजह मैंने आपको बता दिया कि आपको अपनी कैपेबिलिटी का पता चल जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से आज की वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो पहला हमारा क्वेश्चन है जी, ये बेसिकली जनरल साइंस से रिलेटेड पहला क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, day and night are the results of. तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है दिन और जो रात है ना ये किसके नतीजे में मीन के होते हैं। तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। तो राइट आंसर जो बनता है ना earth rotation around its axis, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बनता है। आप सभी को पता है ना जो हमारी ज़मीन है ये अपने महवर के गिर्द मीन के रोटेट करती है, तो ज़मीन की रोटेशन की वजह से जो डे एंड नाइट है ना, तो जो दिन और रात है ना ये उसी के नतीजे में बनते हैं, ठीक है। तो यही राइट आंसर बनता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा question, the most abundant element in the earth atmosphere is. तो हमने बताना है अर्थ के एटमॉस्फेयर में कौन सा वाफर मिकदार में एलिमेंट पाया जाता है। ये भी जनरल साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। तो याद रखिएगा जब भी अर्थ के एटमॉस्फेयर की बात होगी ना तो आपने याद रखना है नाइट्रोजन ही राइट आंसर बनता है। आपने इसकी रेशो भी याद रखनी है, एग्जामिनर का कुछ पता नहीं होता, वो भी पास पेपर में पूछा भी गया और नेक्स्ट पूछा भी जा सकता है। 78% नाइट्रोजन पाई जाती है अगर मिकदार की बात की जाए, क्वांटिटी की बात की जाए, ठीक है। और फर्दर सेकंड भी पूछा जा सकता है कि सेकंड मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट कौन सा है अर्थ के एटमॉस्फेयर में, तो आपने याद रखना है ऑक्सीजन, ठीक है। उसकी भी रेशो याद रखिएगा ट्वेंटी फर्स्ट परसेंट बनती है, ठीक है। तो आपने जितनी भी रिलेटेड टू इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ क्वेश्चन से मिलती जुलती शेयर कर रहा हूँ ना, आपने लाजमी इनको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which is the brightest planet in our solar system. तो हमने अपने सोलर सिस्टम में आप सभी को पता है ना टोटल कितने प्लैनेट्स हैं, आठ। तो हमने ब्राइटेस्ट प्लैनेट बताना है कौन सा है हमारे सोलर सिस्टम में, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये उस बार भी मीन के पूछा गया था। तो राइट आंसर जो बनता है ना वो है वीनस। वीनस को मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और फर्दर आपने ये मरकरी से रिलेटेड भी याद रखना है, ये सूरज के मीन के करीब तरीन जो प्लेनेट है ना वो है मरकरी, तो ये भी आपने याद रखना है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वैसे ये क्वेश्चन मैं आपको पढ़ने से पहले काफ़ी कैंडिडेट इसको पढ़ेंगे, रेनेसेंस, ठीक है, इस टाइप का कोई वर्ड पढ़ लेंगे, लेकिन ये जो सही वर्ड है ना, आपने ये मीन के इसकी प्रोनाउंसिएशन भी सीखनी है। रेनेसा इसका मीन के सही प्रोनाउंसिएशन के नाम से ये जाना जाता है। तो ये क्या है रेनेसा, हमने ये बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार PPSC के Past Paper में पूछा गया है। इसका मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफली बता देता हूँ। ये एक ना फ्रेंच मीन के वर्ड है, फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड है। इसका मतलब होता है रीबर्थ। तो सिर्फ आपने यही याद रखना है, रीबर्थ इन चार ऑप्शन में से कौन सा है, ये option C, a period of revival या रीबर्थ ऑफ लर्निंग। बेसिकली इसकी मैं आपको हिस्ट्री तो वैसे एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा। इसका जो आगाज़ था ना इटली से हुआ था, 1500 से लेकर 1600 इसकी ड्यूरेशन थी। फर्दर इसकी टाइप्स भी हैं, अर्ली रेनेसा, लेट रेनेसा, ठीक है। तो हमें इतना डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, हम तो सिर्फ Past Papers में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ना। तो सिर्फ आपने जो चीज़ें याद, याद रखनी है इसकी प्रोनाउंसिएशन और फर्दर इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। तो रीबर्थ मैंने आपको बता दिया है, बेसिकली ये रीबर्थ ही हुई थी। ये मैं आपको सेपरेट इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में बना, बना दूंगा 5 से 6 मिनट की, जिसमें आपको कंप्लीट एक ना डिटेल में इस पर वीडियो मिल जाएगी। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यही इसका राइट आंसर बनता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the French Revolution began in the year. तो फ्रेंच रेवोल्यूशन बतानी है, ये कब मीन के इसका आगाज़ हुआ था, किस ईयर में हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर बनता है ना 1789 में हुआ था जी इसका आगाज़। Option C is the right answer. Next question है who wrote the Communist Manifesto. तो काफ़ी ये फेमस बुक है जी, आपने इसके ऑथर का नाम याद रखना है। इसके जो ऑथर थे Karl Marx. Option B is the right answer. Next question है which of the following is not a UN agency. ठीक है, हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है यूएन एजेंसी कौन सी नहीं है यूएन की इन चार ऑप्शन में से। तो आप सभी को पता है कि ये W H O World Health Organization ये भी एजेंसी है, हमने बताना है कौन सी नहीं है। I L O International Labour Organization ये भी है, फर्दर ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ये भी है, बाकी ये I C R C International Committee of the Red Cross ये नहीं है, ठीक है। तीनों ऊपर वाली हैं लेकिन ये आई सी आर सी नहीं है, तो यही राइट आंसर बनता है, हमने बेसिकली यही बताना था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who is known as the father of geometry. तो हमने ज्योमेट्री का फादर बताना है जी इन चार ऑप्शन में से, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो यूक्लिड मीन के राइट आंसर बनता है, याद रखिएगा, ऑप्शन बी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who discovered the sea route to India. तो सी रूट हमने बताना है कि इंडिया की जानवर मीन के किसने डिस्कवर किया था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी वास्को दा गामा ने। Option A is the right answer. Next हमारा question Maria Montessori's names is associated with. तो मारिया मॉन्टेसोरीज ये हमने नेम बताना है, ये किससे एसोसिएट करता है, क्रिश्चियन मिशन से रिलेटेड, चाइल्ड एजुकेशन से रिलेटेड, वुमेन्स राइट्स से रिलेटेड, नर्सिंग से रिलेटेड। तो आपने ये याद रखना है, ये बेसिकली मारिया मॉन्टेसोरीज है ना, ये नाम जाना जाता है चाइल्ड्स की एजुकेशन से रिलेटेड, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ऑप्शन बी राइट आंसर बनता है। The first navigator to sail round the world was, तो पहला नेविगेटर बताना है हमने कौन था पूरी वर्ल्ड के अकॉर्डिंग। तो राइट आंसर जो बनता है जी आपने ये याद रखना है Ferdinand Magellan. Option D is the right answer. Next question है the deepest lake in the world is, तो डीपेस्ट लेक हमने बतानी है पूरी वर्ल्ड के अकॉर्डिंग। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये Past Papers में पूछा गया है, Baikal lake. Option D is the right answer. Next question है red light is used in traffic signal because, तो हमने बताना है ये जो रेड लाइट आप लोगों ने ट्रैफिक सिग्नल्स पर देखी होंगी, ये बेसिकली क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि रेड लाइट ही क्यों यूज़ की जाती है ट्रैफिक सिग्नल्स के लिए। तो आपने ये याद रखना है it has the longest wavelength and can be easily noticed from a long distance. एक तो आपने याद रखना है इसकी जो वेवलेंथ है ना वो लॉन्गेस्ट होती है, और फर्दर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये दूर के फासले से भी ना इसको नोटिस किया जा सकता है आसानी के साथ, इसीलिए रेड लाइट का यूज़ किया जाता है। Option A is the right answer. ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है cloudy nights are warmer because, तो आपने ये याद रखना है, ये वैसे बेसिक सा क्वेश्चन है, ये मीन के आपको पता है प्रिवेंट करते हैं, हमें बचाते हैं रेडिएशन से और further heat from ground to air से, तो ऑप्शन ए ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a primary colour, तो हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है जी प्राइमरी कलर कौन सा नहीं है। ब्लू ये भी है, ग्रीन ये भी मीन के है, रेड ये भी है, लेकिन ब्लैक नहीं है, ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। Option D is the right answer. Next question है साउंड ट्रेवल्स फास्टेस्ट थ्रू, तो साउंड आप सभी को पता होगा ये सबसे ज़्यादा फास्ट मीन के किस में ट्रैवल करता है जी, वैक्यूम, स्टील, एयर, वाटर में, तो स्टील में करता है जी, आपने ये याद रखना है। Option B is the right answer. Next question है the chemical name of vitamin C, तो विटामिन सी का हमने केमिकल नेम बताना है जी इन चार ऑप्शन में से, तो याद रखिएगा जो राइट आंसर बनता है ascorbic acid. Option B is the right answer. Which of the following is not a mammal, तो मैमल का मैं आप सभी को उम्मीद करता हूँ पता होगा, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है जी मैमल कौन सा नहीं है, हमने चार ऑप्शन में से बताना है, ठीक है। बाकी आप सभी को पता है काउ दूध भी देती, बच्चे भी देती, गोट भी देती है, वेल भी देती, लेकिन फिश नहीं देती, तो यही राइट आंसर बनता है। Option A is the right answer. Next question है age of tree can be determined by, तो दरख्त की जो उम्र है ना वो हम कैसे उसको डिटरमाइन कर सकते हैं, कैसे मेजर कर सकते हैं, ये क्वेश्चन में बेसिकली पूछा जा रहा है। तो इन चार ऑप्शन में से जो राइट आंसर बनता है ना याद रखिएगा counting the number of rings in stem, तो तने में जो रिंग्स होते हैं ना उनको काउंट करने से, ठीक है, आप किसी भी दरख्त की जो एज है ना उसको डिटरमाइन कर सकते हैं। Option A is the right answer. Next question है during the day time plants, तो दिन के औकात आप सभी को पता है ना पौधे मीन के वो क्या करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड को जज़ब करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, ठीक है। तो अगर तो आपको इनकी इंग्लिश आती है, ये देखिए मैं आपको ऑप्शन में बता भी देता हूँ, टेक इन कार्बन डाइऑक्साइड और further and give out oxygen, ठीक है, ऑक्सीजन देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को मीन के अंदर की जानिब इंजज़ाब इनका करते हैं। तो राइट आंसर बनता है वो है ऑप्शन बी। काफ़ी ज़्यादा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है total volume of blood in normal human being is, तो टोटल वॉल्यूम ऑफ ब्लड हमने बताना है एक नॉर्मल इंसान में कितना होता है, फाइव टू सिक्स लीटर्स ये आपने मीन के क्वांटिटी याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the number of bones in the human body of adult is approximately. तो एक बालक इंसान में हमने बताना है बोन्स की तादाद, हड्डियों की तादाद कितनी होती है, 206। बाकी न्यू बॉर्न बेबी की 300, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the average heart beat per minute in a normal man is. तो एवरेज हमने दिल की धड़कन बतानी है, हार्ट बीट जिसे कहते हैं, पर मिनट के अकॉर्डिंग एक नॉर्मल इंसान में कितनी होती है, तो 70 आपने ये याद रखना है। वैसे अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको 60 टू 100 मिलेगा, लेकिन आजकल जो मॉडर्न के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ, बाकी इस क्वेश्चन में जो राइट आंसर बनता है वो है 70। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the main component for bones and teeth. तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है कौन सा मेन कंपोनेंट है हमारी हड्डियों के लिए और दांतों के लिए। तो कैल्शियम फॉस्फेट, ये आपने याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा ये फेमस क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है द ह्यूमन सेल कंटेन्स। तो ह्यूमन सेल हमने बताना है ये मीन के कितने क्रोमोसोम्स पर मुश्तमिल होता है। तो इसका जो राइट आंसर बनता है वो है 46 क्रोमोसोम्स पर। अगर पेड़ की बात हो तो आपने 23 भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा the strongest muscle in the human body is found in. तो स्ट्रॉन्गेस्ट मसल की बात हो रही है हमारी बॉडी में कौन सा होता है जी, तो आपने ये याद रखना है बटक्स नाम है। Option B is the right answer. ये रीढ़ की हड्डी के ना नीचे की जाना इनके जो मसल है ना वो कहलाता है। Option B is the right answer. The main function of the kidney is. तो हमने बताना है जी गुर्दों का क्या अमल होता है हमारी का क्या काम होता है हमारी बॉडी में। तो इसका जो बेसिकली आप सभी को मोस्टली कैंडिडेट्स को वैसे पता भी होगा, to remove waste products from the body. तो जितना भी हमारी बॉडी में फालतू वेस्ट मटेरियल है ना, ठीक है, तो उसको हमारी बॉडी से रिमूव कर दिया जी किडनीज। ये आपने इनका फंक्शन याद रखना है। Option C is the right answer. Next question है which of the following gland secretes tears. तो हमने इन चार ऑप्शन में से बताना है जी वो कौन सा ग्लैंड है जो जिसकी वजह से हमारे जो आंसू हैं ना वो मीन के निकलते हैं। तो इन चार ऑप्शन में से आपने ये याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लैक्रिमल ग्लैंड है ना, इसी की वजह से जो टीयर्स है ना वो सीक्रेट्स होते हैं। Option A is the right answer. Next question है the largest organ of the human body is. तो हमने लार्जेस्ट ऑर्गन बताना है। देखिए क्वेश्चन में आपने ये नोट करना है, लार्जेस्ट ऑर्गन की बात हो रही है, तो स्किन हमारी बॉडी में लार्जेस्ट ऑर्गन है। अगर ग्लैंड की बात होती तो फिर लिवर। नेक्स्ट वन हमारा क्वेश्चन है a person of which of the following blood group is called a universal donor. तो यूनिवर्सल डोनर के हवाले से मैं उम्मीद करता हूँ ये तो हमने काफ़ी बार क्वेश्चन पढ़ा हुआ है, तो ओ जो ग्रुप है ना यही यूनिवर्सल डोनर कहलाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एंजाइम्स हेल्प्स इन। तो इंजाइम आप सभी को पता ना हमारी बॉडी में पाए जाते हैं, ये क्या काम करते हैं, मीन के किसके लिए हमारी बॉडी में मददगार होते हैं। तो इन चार ऑप्शन में से हमने ये बताना है। तो आपने ये याद रखना है डाइजेशन ऑफ फूड के लिए ये हेल्पफुल होते हैं हमारी बॉडी में enzymes. Option B is the right answer. Next हमारा question which of the following vitamins promotes healthy functioning of eyes in human beings. चार ऑप्शन में से हमने बताना है जी वो कौन सा विटामिन है जो हमारी आंखों के फंक्शन को हेल्दी रखने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो विटामिन ए आपने ये याद रखना है, बहुत ही ये बेसिक सा क्वेश्चन है और कई बार Past Papers में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है malaria is a disease which affects the. तो मलेरिया एक बीमारी है, ये किस चीज़ को अफेक्ट करती है हमारी बॉडी में, स्प्लीन को, ये आपने याद रखना है जिसे हम तिली कहते हैं।
Option C is the right answer. Leukaemia is a disease which affects the, तो ल्यूकीमिया आपने ये एक बीमारी है, आपने काफ़ी बार ये सुना होगा, ये किसको इफेक्ट करती है, तो आपने ये याद रखना है, बेसिकली ये ब्लड की ही बीमारी है, ठीक है। Option B is the right answer. Next question हमारा, ऑटोप्सी इज कनेक्टेड विद, तो ऑटोप्सी ये आपने याद रखना है, पोस्टमार्टम की जो स्टडी है ना वो कहलाता है autopsy. Option A is the right answer. The scientist who first discovered that the earth revolves around the sun, तो सबसे पहले किस साइंटिस्ट ने इनके दरियाफ्त किया था कि जो हमारी ज़मीन है ना वो रिवॉल्व करती है, घूमती है अराउंड द सन, किसने बताया था जी, ये आपने याद रखना है, किसने, कॉपरनिकस ने। Option C is the right answer. Alexandria Fleming discovered, तो इसने पेनिसिलिन डिस्कवर्ड की थी, ये तो आपने मिस्टर चिप्स आई थिंक इलेवेंथ या ट्वेल्थ में, सॉरी ट्वेल्थ में आपने मिस्टर चिप्स पढ़ी होगी, उसमें भी आपने ये क्वेश्चन पढ़ा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, द मांगा कार्टा इज़, तो मांगा कार्टा ये मैंने आपको बताया हुआ है, बेसिकली ये एक एग्रीमेंट था जिसमें ह्यूमन राइट्स की बात की गई थी, तो आपने ये याद रखना है इन चार ऑप्शन में historical documents are curbing king's power, तो ऑप्शन डी ही हमारा राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, the permanent seat of International Court of Justice is located in, तो परमानेंट सीट जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की है ना वो कहाँ वाक़ है, बेसिकली ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, द हैग्यू में। Option D is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, which of the following UN organisation is concerned with the welfare of the children throughout the world. तो देखिए इन चार ऑप्शन में से हमने बताया ना यूएन की वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कंसर्न करती है वेलफेयर ऑफ द चिल्ड्रन की, चिल्ड्रन के हवाले से। तो अगर तो आपको थोड़ा सा भी पता है ना जो यूनिसेफ है ना, ठीक है, तो यही मीन के कंसर्नड है बच्चों के हवाले से, ठीक है, बच्चों की वेलफेयर के हवाले से। तो इसका आपने एब्रीवेशन भी याद रखना है, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड, ठीक है, तो इसका एब्रीवेशन भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the term of office of a जज of the International Court of Justice is, तो एक जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जज है ना उसकी टर्म कितनी होती है, ड्यूरेशन कितनी होती है, तो नाइन ईयर्स आपने ये याद रखना है। Option C is the right answer. Next question है, Red Cross was founded by, तो रेड क्रॉस ये किसने दरियाफ्त किया था, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है जी, तो याद रखिएगा जे एच ड्यूरेंट ने। Option A is the right answer. Who among the following is the inventor of a system writing and printing for the blind, इसने दरियाफ्त किया था जी अंधों के लिए सिस्टम ऑफ राइटिंग का और प्रिंटिंग का, ठीक है, तो आपने ये याद रखना है, बहुत ही ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लुइस ब्राइल ने। Option B is the right answer. Next question है, who was the first human space traveller, तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है पहला ह्यूमन स्पेस ट्रैवलर कौन था, तो राइट आंसर जो बनता है आपने याद रखना है यूरी गगरिन ने। Option C is the right answer. Who pioneered the modern nursing system, तो किसने दरियाफ्त किया था जी modern nursing system, right answer बनता है Florence Nightingale. Option is the right answer. Which street is famous for stock exchange market, तो इन चार ऑप्शन में से हमें बताना है वो कौन सी स्ट्रीट है जो जानी जाती है स्टॉक एक्सचेंज मार्केट के नाम से, तो आपने याद रखना है, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। तो आपने याद रखना है वॉल स्ट्रीट जो न्यूयॉर्क में है, ठीक है, यही स्टॉक एक्सचेंज मार्केट के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Zionism is the nationalist movement of the, तो याद रखिएगा ये ज्यूज़ की नेशनलिस्ट मूवमेंट थी जियोनिज्म जिसका नाम था। Option A is the right answer. Fourth estates means, तो चौथी हमने स्टेट बतानी है जो नॉर्मली एक सोसाइटी में जानी जाती है। तो फोर्थ नंबर पर आती है जी द प्रेस, ठीक है, media. Option A is the right answer. Next question है, ऑक्सीजन इज डिस्कवर्ड बाय, तो ऑक्सीजन किसने डिस्कवर्ड की थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, जोसेफ प्रिस्टले ने। Option C is the right answer. Next question है, food is cooked quickly in a pressure cooker because, आप सभी को पता होगा प्रेशर कुकर में आपने कभी, स्पेशली फीमेल्स की मैं बात कर रहा हूँ जिन्होंने प्रेशर कुकर का यूज़ किया होगा, तो उसमें बहुत ही जल्दी के साथ जो खुराक तैयार हो जाती है वो क्या क्यों हो जाती है, ये बेसिकली रीज़न पूछी जा रही है। तो आपने याद रखना है जो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर होता है ना वो इंक्रीज्ड हो जाता है, इसी वजह से जल्द ही जो फूड है ना कोई भी अगर आप प्रेशर कुकर में रखते हैं तो वो जल्दी से प्रिपेयर हो जाती है। Option B is the right answer. Next question है, bronze is an alloy of, तो ब्रॉन्ज कॉपर एंड टिन का ही मजमू है, आपने ये याद रखना है, जनरल साइंस से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये पहले क्वेश्चन से मिलता जुलता है, बल्कि राइट आंसर भी वही बनता है। The major constituent of air is, देखिए वहाँ तो अर्थ एटमॉस्फेयर की बात हो रही है, तो अब क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के एग्जामिनर ने पूछा, तो नाइट्रोजन मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है, यही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the hardest element, इन चार ऑप्शन में से हमें बताना है हार्डेस्ट एलिमेंट कौन सा है, तो कॉपर, डायमंड, सिलिकॉन, आयरन, तो डायमंड आप नाम से वाकिफ ही होंगे जी, ऑप्शन बी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is fire resistant, देखिए फायर के अगेंस्ट जो रेजिस्टेंट है ना, मीन की जो मुखालफत करता है फायर की, इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है वो कौन है, तो राइट आंसर बनता है जी एस्बेस्टस, ठीक है, option A is the right answer. Next question, the first metal use by man was, तो पहला जो मेटल था इंसान ने जो यूज़ किया था वो कौन सा था, तो राइट आंसर बनता है जी आपने याद रखना है copper, option B is the right answer. देखिए एक चीज़ नोट कीजिएगा, अगर आपको वीडियो की समझ आ रही है, वीडियो से नॉलेज मिल रहा है ना, तो आपने लाजमी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट सेक्शन में आपने लाजमी हौसला अफजाई के लिए ना कमेंट्स करना है, जैसी भी आपको वीडियो लगी, ठीक है। आप सभी ने बहुत से यूट्यूबर्स देखे होंगे जो म्यूज़िक लगाकर Past Papers अपलोड कर देते हैं, ठीक है, लेकिन मैं आपको हर वीडियो में ये बात बताता हूँ, बेसिकली Past Papers अपलोड करने का मेरा ये ऑब्जेक्टिव नहीं होता मैं सिर्फ व्यूज़ लूँ, मेन जो मकसद होता है ना, बेशक मैं Past Papers ही अपलोड कर रहा हूँ, आपको क्वेश्चन का पता चलना चाहिए कि क्वेश्चन में बेसिकली पूछा क्या जा रहा है। म्यूजिक लगाकर तो आपने बहुत सारे यूट्यूबर्स देखे होंगे, ठीक है, तो बेसिक जो ऑब्जेक्टिव है जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, तो अगेन ये बात शेयर कर रहा हूँ, आपने कमेंट सेक्शन में लाजमी फीडबैक देना है। इससे पहले जो मैं Past Papers की वीडियो अपलोड कर चुका हूँ वो भी आपने लाजमी देख लेनी है, उससे ये होगा कि आपको और नॉलेज भी मिलेगा और फर्दर आपको आइडिया भी हो जाएगा Past Papers के अकॉर्डिंग, क्योंकि Past Papers का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, स्पेशली मैं PPSC की बात कर रहा हूँ। An element common to all acid is, कॉमन जो है ना एसिड्स में वो आप सभी को पता है हाइड्रोजन ही है ऑल एसिड्स में जो common element. Option A is the right answer. The idea of civil defence organisation was first emerge during, तो सबसे पहले जो आइडिया था सिविल डिफेंस के हवाले से वो फर्स्ट वर्ल्ड वार में मीन के इमर्ज किया गया था, तो पहली जंग अजीम के दौरान, ठीक है। तो आपने ये याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In Pakistan the first civil defence academy was established in 1958 at, तो पाकिस्तान की जो पहली सिविल डिफेंस अकेडमी थी वो बनी थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, ये भी याद रखिएगा कहाँ बनी थी, आपने उस सिटी का नाम भी याद रखना है, लाहौर में। Option B is the right answer. SAARC disaster management centre was set up in October 2006 at, तो सार्क डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर आप सभी ने ये याद रखना है कब ये सेट हुआ था, अक्टूबर 2006 में, और फर्दर ये कहाँ हुआ था, याद रखिएगा न्यू दिल्ली में। Option A is the right answer. Next question है, the largest earthquake by magnitude in twentieth century was recorded in 1960 at, बीसवीं सदी में जो सबसे ज़्यादा इनके मैग्नीट्यूड के अकॉर्डिंग ज़लज़ले की बात की जाए तो जो रिकॉर्ड हुआ था 1960 में हुआ था, ठीक है। वो कहाँ हुआ था ये बेसिकली क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, तो याद रखिएगा जी वाल्दीविया में। Option D is the right answer. ये कहाँ है, चाइल्ड में, ये भी याद रखिएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, in 1935 Charles Francis Richter of US developed Richter scale is to measure. देखिए 1935 में चार्ल्स जो फ्रैंकिस था ना, इसने डेवलप किया था रिएक्टर स्केल, किसको मेजर करने के लिए, ये बेसिकली क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो रिएक्टर स्केल आप सभी को पता होगा या आपने कई बार लफ्ज़ सुना भी होगा, मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक्स को मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है, मीन के ज़लज़ले की मैग्नीट्यूड को, ठीक है। Option C is the right answer. Identify the reason for the outbreak of war of independence in 1857। देखिए इंडिपेंडेंस आप सभी को पता है ना, 1857 अठारह सौ सत्तावन की जंग आज़ादी। बेसिकली क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि इसके फैलाव की क्या रीज़न थी कि ये बढ़ती जा रही थी वार ऑफ इंडिपेंडेंस इन 1857 में। तो बेसिकली जो इसके पीछे रीज़न थी ना वो ज़बरदस्ती कन्वर्जन थी, ठीक है, इंडियंस टू क्रिश्चियनिटी की जानिब, ठीक है। तो यही इसका राइट आंसर बनता है। Option B is the right answer. Next question है, after which incident Sir Syed Ahmad Khan predicted that the gulf of differences between Hindus and Muslim of India shall widen the passage of time. Question में ये बेसिकली पूछा जा रहा है कि किस साने के बाद सर सैयद अहमद खान ने प्रेडिक्शन कर दी थी कि हिंदू और मुस्लिम, ठीक है, ये आपस में इकट्ठे नहीं रह सकते, मीन कि इनमें डिफरेंस की बात कर दी गई थी। तो आपने ये याद रखना है उर्दू हिंदू तनाज़े के बाद इन यूपी में, ये भी क्वेश्चन Past Papers में पूछा गया और उस टाइम भी पूछा गया, यही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sir Syed Ahmad Khan asked the Muslims not to join the Indian National Congress because. तो बेसिकली उन्होंने मुसलमानों को इस वजह से कहा था कि आपने इंडियन नेशनल कांग्रेस ज्वाइन नहीं करनी क्योंकि उनमें ना इंडियन नेशनल कांग्रेस में इक्वल राइट्स की बात नहीं की गई थी, ठीक है। तो बेसिक सा इनके यही वैसे बनता है। बाकी इंशाल्लाह जब हम हिस्ट्री के लेक्चर को कवर करेंगे ना तो उसमें आपको अठारह सौ सत्तावन से लेकर फर्दर अब तक के जितने भी पॉलिटिकल इवेंट्स हैं ना इंशाल्लाह उसको एक सेपरेट वीडियो में स्टोरी की मानंद मीन के कवर करेंगे। तो इन चार ऑप्शन में से तो none of these he right answer बनता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर बनता है। Next question, identify the personality who founded the famous Sindh Madressatul Islam in Karachi. तो हमने उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है जिन्होंने दरियाफ्त मीन के जिन्होंने बुनियाद रखी थी फेमस जो सिंध का मदरसतुल इस्लाम जो कराची में है, तो सैयद हसन अली अफंडी ने। Option B is the right answer, याद रखिएगा। What was the Satyagraha movement under Mahatma Gandhi direction? तो बेसिकली जो सत्याग्रह मूवमेंट थी ना, ये महात्मा गांधी ने ही मीन के इसको डायरेक्शन दी थी। उन्होंने बेसिकली ये कहा था कि आपने सिविल नाफरमानी की तहरीक मीन के इन्होंने ना आगाज़ कर दिया था। किन के अगेंस्ट? ब्रिटिश इंडिया में जो गवर्नमेंट थी ना, ठीक है, मीन के उन्होंने एक्सेप्टेंस ऑफ सर्टन डिमांड, जो भी ब्रिटिश इंडिया की सर्टन डिमांड थी उनको एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया, सिविल नाफरमानी की तहरीक चला दी थी। तो यही मीन के इसका राइट आंसर बनता है। Option C is the right answer. Next question हमारा, under which scheme did Muslim League surrender the demand of separate electorate for the Muslims? हमने वो स्कीम बतानी है जिसमें मुस्लिम लीग ने सरेंडर किया था, मीन के सेपरेट इलेक्टोरेट्स की बात की थी मुसलमानों के लिए। तो आपने ये याद रखना है दिल्ली प्रपोजल्स 1927 में मीन के जो दिल्ली प्रपोजल था ना उसमें यही बात की गई थी सेपरेट इलेक्टोरेट के हवाले से। Option A is the right answer. Who first supported the Pakistan resolution 1940? तो आप तो आप सभी को पता ना करारदाद मकासद, करारदाद पाकिस्तान भी जिसे कहा जाता है 1940, इसको सबसे पहले किसने सपोर्ट किया था? चौधरी खलीकुज़्ज़मान ने। Option B is the right answer. Next question है, the Karachi nuclear power plant was built with the help of. तो पहला जो न्यूक्लियर पावर प्लांट था ना वो आपने ये याद रखना है, वो तो सबसे पहले कराची में है। किसकी मदद से हमने वो तैयार करवाया था जी? कनाडा की मदद से। Option B is the right answer. Next question है, the Congress formed minister after 1937 provincial election in. तो आपने ये याद रखना है वो सेवन प्रोविंसेस पर मुश्तमिल था। Option C is the right answer. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। On which occasion Quaid Azam said Hindu India and Muslims India parted and parted for ever. तो ये तो काफ़ी ज़्यादा वैसे फेमस क्वेश्चन है। जब रिजेक्शन हो गई थी नेहरू रिपोर्ट 1928 में, तो उन्होंने उस वक्त कहा था कि जो हिंदू इंडिया के और फर्दर जो मुसलमान इंडिया में रहते हैं, ठीक है, ये सेपरेट सेपरेट है, I mean कि ये इकट्ठे नहीं रह सकते। तो ये आपने याद रखना है जब रिजेक्शन हुई थी नेहरू रिपोर्ट की 1928 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who took the oath of governor general of Pakistan from Quaid Azam. तो कायदे आज़म ने जो हल्फ मीन के लिया था as a governor general Pakistan के, तो वो किसने लिया था कायदे आज़म से? तो जस्टिस अब्दुल रशीद। ये काफ़ी ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। ऑप्शन सी राइट आंसर बनता है। Who princely state India unlawfully occupied in November 1948? तो इंडिया में जो इलीगली हम इसे मीन की कह सकते हैं वो कौन सी स्टेट थी जो वजूद में आई थी 1948 में? तो आपने याद रखना है वो थी Hyderabad. Option D is the right answer. When Pakistan gave an application to the UN to become its member, only one country oppose it, identify. तो बेसिकली क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि पाकिस्तान ने जब एप्लीकेशन दी थी ना यूएन का मेंबर बनने के लिए, तो किस कंट्री ने उसकी मुखालफत की कि पाकिस्तान को मेंबर ना बनाया जाए? तो अफगानिस्तान ने की थी, ये याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। Next question, after the demise of Quaid Azam who became the president of Muslim League in 1948?
तो कायदे आज़म की वफ़ात के बाद जो प्रेसिडेंट बने थे वो आपने याद रखना है जी, चौधरी खलीकुज़्ज़मान बने थे। Option B is the right answer. In the north east Pakistan has a common border with, तो आप सभी को पता है नॉर्थ ईस्ट में पाकिस्तान के चाइना पाया जाता है, तो आपने यही इसका राइट आंसर बनता है। पाकिस्तान जो कॉमन बॉर्डर है वो चाइना के साथ ही है नॉर्थ ईस्ट में। Islamabad became the capital of Pakistan in, देखिए ऑफिशियली बात नहीं हो रही, तो अगर ऑफिशियली होती तो फिर 1967 में बना था, ठीक है। तो इसमें सिर्फ कैपिटल की बात हो रही है, तो कब बना था जी? 1960 में। अगर ऑफिशियली बात होती तो फिर 1967 ही राइट आंसर बनता था, ठीक हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, identify the longest glacier of Pakistan. बहुत सारे कैंडिडेट्स बाल्टोरो लगा देंगे, लेकिन बाल्टोरो तो तीसरे नंबर पर आता है, ठीक है। जो लॉन्गेस्ट है ना ग्लेशियर वो है सियाचिन, 1180 मीन के किलोमीटर्स आई थिंक इसकी लेंथ बनती है, तो ऑप्शन बी ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pakistan is located in the north of the, तो पाकिस्तान कहाँ है जी? ये आप सभी को पता होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर, मीन के मैंने आपको ग्लोब की मदद से वैसे दिखाया भी हुआ है, लेकिन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से मीन के ऊपर नहीं है, ठीक है। ये पाकिस्तान की खुशकिस्मती है, ठीक है, ये अल्लाह की, अल्लाह की रहमत से ही है जी, ठीक है। तो अगर आपको वैसे मैं चाहिए था कि मैं आपको ग्लोब की मदद से भी दिखाता, लेकिन फ़िलहाल अभी आपने ये याद रखना है ग्लोब में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर ही मीन के लाए करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which part of Pakistan receive maximum rainfall annually. तो इन चार ऑप्शन में से बताना है वो कौन सा पाकिस्तान का पार्ट है जो सबसे ज़्यादा मीन के जहाँ बारिश होती है हर साल, तो वो है जी Murree. Option B is the right answer. Next question है डायमंड कट डायमंड। तो बेसिकली ये ईडियम है, इसका मतलब होता है इंतकामी कार्रवाई। तो इन चार ऑप्शन में से वो आपने ये याद रखना है, रिटेलिएशन का मतलब भी यही होता है, ठीक है। Option B is the right answer. To make a amend for, तो इसका बेसिकली मीनिंग होता है कि कोई अमेंडमेंट करना, किसी भी चीज़ में तब्दीली लाना। तो इन चार ऑप्शन में से जो राइट आंसर बनता है to compensate for damage, option B is the right answer. Next question है सिनोनिम ऑफ एक्रीमोनिस। तो एक्रीमोनिस सिनोनिम आप सभी को बताना, मिलता जुलता हमने चार ऑप्शन में से बताना है। एक्रीमोनियस का आपको मीनिंग पता होना चाहिए। एक्रीमोनियस का मतलब होता है करवा, ठीक है, जो तल्ख मिजाज हो। तो इन चार ऑप्शन में से देखिए प्रोवोकेटिव, प्रोवोकेटिव का मतलब होता है इनके इश्तियाल दिलाना, ठीक है, चीप, सस्ता, चेंजेबल, ये तो बनता ही नहीं, ये तीनों बनता नहीं। बिटर, ठीक है, यही राइट आंसर बनता है, थोड़ा सा तल्ख जिसे हम कहते हैं। Option is the right answer. Synonym of turpitude, तो टर्पिट्यूड का हमने मीनिंग बताना है जी क्या होता है। तो, तो टर्पिट्यूड का मतलब होता है गड़बड़ होना, ठीक है, कोई अच्छा फील ना हो रहा होना। तो लेथर के ये तो होता है मोहलिक, ठीक है, ये तो बनता नहीं, ऑनर भी नहीं बनता, कैल्म पुरस्कून को कहते हैं, तो हमने तो मिलता जुलता बताना है, ठीक है। तो टर्पिट्यूड मीन के फिर फिर राइट आंसर पर नन ऑफ दीज ही बनता है, ठीक है, तो यही राइट आंसर बनता है। Option D is the right answer. गड़बड़ से हमने रिलेटेड बताना था, लेकिन यहाँ तो कोई भी नहीं मिलता जुलता। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है identify the meaning of en route. बहुत बार ये आपने मीन के सुना होगा लफ्ज़, तो ऑन द वे बेसिकली रास्ते पर ही जो आपको डायरेक्शन बताई जाए तो ऑन द वे ही राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरालिया मीन्स। तो इंटरालिया ये आपको मीन के नाम से पता चल चुका, इन बिटवीन, ठीक है, जो दरमियान। Option A is the right answer. Next question है डिनावो मीन्स। डिनावो का आपने ये याद रखना है, इसका मतलब होता है किसी भी काम को नए सिरे से स्टार्ट करना, मीन कि नया ही काम स्टार्ट करना, तो न्यू ही राइट आंसर बनता है जी। Option B is the right answer. Next question है एंटोनियम ऑफ पाउसिटी। तो एंटोनियम आप सभी को पता है, जो दिया हो उसको आपने उल्ट बताना है इन चार ऑप्शन में से। तो पाउसिटी का मतलब होता है मीन के कम, कमी। तो इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है जो मीन के इजाफे से रिलेटेड हो। तो सरप्लस, सरप्लस आप सभी को पता है ये बेसिकली कॉमर्स से रिलेटेड, कॉमर्स में ये टर्म यूज़ की जाती है जिसमें इनकम मीन के अगर एक्सपेंडिचर के अकॉर्डिंग देखा जाए तो अगर इनकम ज़्यादा हो जाए तो फिर सरप्लस होता है, ठीक है। तो यही वैसे राइट आंसर बनता है, बाकी scarcity, presence, none of the ये तो बनता ही नहीं, ठीक है। तो option A is the right answer. Next question antonym of overt. तो ओवर्ट का हमने बताना है, ओवर्ट का मतलब होता है ज़ाहिर अया होना। तो डीप ये तो बनता ही नहीं, शैलो ये तो होता है मीन के कम गहराई वाला, ये तो ये भी नहीं बनता, अनरिटन ये भी नहीं बनता, तो none of these right answer बनता है जी, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट उर्दू से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। उर्दू सवानेह निगारी का बानी किसे कहा जाता है? तो काफ़ी ज़्यादा वैसे ये फेमस क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर बनता है जी आपने याद रखना है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्टार्ट करने से पहले मीन के नेक्स्ट क्वेश्चन बताने से पहले मैं अगेन ये बात शेयर करूँ, आपने लास्ट पर सिक्योरिंग मार्क्स भी बताने हैं और आपने लाजमी वीडियो से रिलेटेड भी फीडबैक देना है कि आपको आया कि वीडियो से रिलेटेड नॉलेज कुछ मिला कि नहीं मिला। देखिए वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, ठीक है, फर्दर रिकॉर्डिंग में, एडिटिंग करने में, ठीक है, स्लाइड्स बनाने में। तो इसलिए सिर्फ जो आपके काम की चीज़ है, ठीक है, जो आप जिसकी वजह से आप मुझे मोटिवेट कर सकते हैं वो है आपके कमेंट्स, ठीक है। तो कमेंट्स आपने लाजमी करने हैं, जैसी भी आपको वीडियो लगे। उर्दू नसर की पहली किताब सबरस के खालिक कौन थे? तो राइट आंसर जो बनता है आपने याद रखना है मिला Viji. Option A is the right answer. Next question है, अलीपुर का अली किसकी तसनीफ़ है? तो आपने ये याद रखना है, राइट आंसर बनता है Mumtaz Mufti. Option B is the right answer. Next question है, अल्लामा इकबाल की कौन सी तसनीफ़ इनकी वफ़ात के बाद शाया हुई? तो राइट आंसर जो बनता है जी Armaghan Hijaz. Option C is the right answer. Talqeen Shah का किरदार किस अदीब की तख्लीक है? इन चार ऑप्शन में से हमने बताना है। तो तलकीन शाह ये अशफाक अहमद अशफाक का काफ़ी ज़्यादा फेमस मीन के किरदार है जी। तो इन चार ऑप्शन में से अशफाक अहमद अशफाक तो आपको नज़र नहीं आएंगे, तो राइट आंसर फिर बनता है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान मजीद में कुल कितने अंबिया कराम का जिक्र आया है? तो ट्वेंटी सिक्स है जी राइट आंसर बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा किस नबी का जिक्र आया? तो वो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। Option C is the right answer. Next question है, कुरान मजीद का पहला सजदा किस सूरा में आया है? तो पहला सजदा आप सभी को पता होगा, आपने ये याद भी रखना है, सूरा अल-आराफ में। Option B is the right answer. Next question है, वाक़या मिराज का जिक्र कुरान पाक की किस सूरा में आया है? तो वाक़या मिराज का जिक्र आपने ये याद रखना है सूरा बनी इसराइल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हज किस सन हिजरी में फ़र्ज़ हुआ? तो किस हिजरी में हुआ था जी? नौ हिजरी में। Option B is the right answer. Next और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, कुरान पाक में लफ्ज़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी बार आया है? तो आपने ये याद रखना है, राइट आंसर बनता है चार, चार बार आया है जी, ठीक हो गया। तो रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के साथ complete district Zakat officer grade sixteen का Past Papers शेयर कर दी। अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला है तो वीडियो को कमेंट सेक्शन में आपने लाजमी फीडबैक देना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर भी अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका लाजमी जवाब दूंगा। आखिर पर यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए, अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।